दोस्तों, काफ़ी बार पैसे की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन बैंक अकाउंट में पैसा नहीं रहता है। लेकिन यदि आप किसी बैंक का क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं तो जो भी क्रेडिट कार्ड में बैलेंस है, आप उस बैलेंस को अपने बैंक अकाउंट में फ्री में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आप लोग किस तरह से क्रेडिट कार्ड बैलेंस को अपने बैंक अकाउंट में फ्री में ट्रांसफ़र करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा।
दोस्तों, आप भारत एन एक्स टी ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप लोग क्लिक करके यह ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करके इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल हो चुका है, चलिए ओपन पर क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। इसके बाद अलाउ पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको इस तरीका से इंटरफेस शो करेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए इसके बाद आप गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर फिलअप करेंगे। यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर एलो एस एच पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ से अलाउ पर क्लिक कर लेंगे, अलाउ पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए जीएसटी नंबर या फिर पैन नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है। यदि आपके पास जीएसटी नंबर है तो आप इस बॉक्स में फिलअप कर लेंगे। यदि आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो आप इस बॉक्स में अपना पैन नंबर फिलअप कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर पैन नंबर फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर पैन नंबर फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब जो भी आपके पैन कार्ड पर नाम लिखा है यहाँ पर वह नाम शो करता है। इसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी, तो आप इस बॉक्स में अपना ईमेल आईडी फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आधार बेस्ड केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आ गया है। सबसे पहला स्टेप आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर फिलअप करना होगा। इसके बाद जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आएगा और आप लोग ओटीपी को फिलअप करेंगे। इसके बाद आपका यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट हो जाता है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर कंप्लीट फुल केवाईसी पर क्लिक करेंगे। अब जो भी आपका आधार नंबर है आप इस बॉक्स में अपना आधार नंबर फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर आधार नंबर फिलअप करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर लेंगे। अब जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, आप इस बॉक्स में ओटीपी को फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिजी लॉकर का लॉगिन पिन फिलअप करने के लिए आ गया है, तो जो भी आपके डिजी लॉकर का लॉगिन पिन है आप इस बॉक्स में फिलअप कर लेंगे। यदि आप अपने डिजी लॉकर का लॉगिन पिन भूल गए हैं या फिर आपका डिजी लॉकर में अकाउंट नहीं है तो आप यहाँ पर फॉरगेट my pin पर क्लिक करके डिजी लॉकर का दोबारा से पिन बना सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर डिजी लॉकर का लॉगिन पिन फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिजी लॉकर का लॉगिन पिन फिलअप करने के बाद डन पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए लिखा इशू डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पर Aadhaar card, driving licence, PAN verification record. तो यहाँ पर देखिए आधार कार्ड के सामने वाले बॉक्स में टिक लगा हुआ है। इसके बाद यहाँ पर पैन कार्ड के सामने वाले बॉक्स में टिक लगा हुआ है।
इसके बाद आप यहाँ पर अलाउ पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए बायोमेट्रिक सेटअप करने के लिए आ गया है। यदि आप बायोमेट्रिक सेटअप करना चाहते हैं, आपके मोबाइल में बायोमेट्रिक है, तो आप यहाँ पर सेटअप बायोमेट्रिक पर क्लिक करके आप यहाँ पर बायोमेट्रिक सेटअप कर सकते हैं। चलिए हम बाद में बायोमेट्रिक सेटअप कर लेंगे, तो हम यहाँ पर I will do this later पर क्लिक कर लेते हैं। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर इसको कट कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर क्रेडिट कार्ड के बैलेंस को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने से पहले यहाँ पर ऊपर में देखिए रुपए का आइकॉन बना हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर रिवार्ड पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपको एक रिवार्ड मिलता है, आप इस पर क्लिक करके इसे आप स्क्रैच कर लेंगे। अब दोस्तों इसका क्या ज़रूरत है हम वीडियो के आगे आपको दिखाएंगे। चलिए इसके बाद आप यहाँ से इसको कट कर लेंगे और बैक हो जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलता है, तो हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। अब दोस्तों जो भी आपके मोबाइल नंबर के साथ क्रेडिट कार्ड लिंक है, यहाँ पर वह क्रेडिट कार्ड शो करता है। आप यहाँ पर मैनेज कार्ड पर क्लिक करके कार्ड को मैनेज कर सकते हैं। ऐड कार्ड पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से क्रेडिट कार्ड को ऐड भी कर सकते हैं। मैनेज कार्ड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपको क्रेडिट कार्ड शो करेगा। आप यहाँ पर ऐड पर क्लिक करके क्रेडिट कार्ड को ऐड कर सकते हैं, जो भी क्रेडिट कार्ड के बैलेंस को आप बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना चाहते हैं। आप यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से क्रेडिट कार्ड को डिलीट भी कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जो भी आप क्रेडिट कार्ड बैलेंस को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना चाहते हैं, आप यहाँ पर वह क्रेडिट कार्ड को ऐड कर लेंगे। क्रेडिट कार्ड ऐड करने के लिए आप यहाँ पर ऐड कार्ड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड का डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। यहाँ पर है नेम ऑन कार्ड, तो जो भी क्रेडिट कार्ड पर नाम लिखा है आप यहाँ पर वह नाम फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है कार्ड नंबर, तो आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का नंबर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर एक्सपायरी डेट, तो आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का एक्सपायरी मंथ और ईयर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है सीवीवी, तो कार्ड के पीछे में तीन अक्षर का सीवीवी नंबर आता लिखा हुआ, आप यहाँ पर वह सीवीवी नंबर फिलअप कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का डिटेल फिलअप करने के बाद यहाँ पर है सेलेक्ट कार्ड टाइप, आप इस पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे आप जो क्रेडिट कार्ड यहाँ पर ऐड किए हैं वह किस तरह का क्रेडिट कार्ड है। देखिए हमारा फ्लिपकार्ट क्रेडिट कार्ड है, तो हम यहाँ पर फ्लिपकार्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद ऐड कार्ड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके क्रेडिट कार्ड को वेरीफाई किया जा रहा है। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद कंफर्म पर क्लिक कर लेंगे। अब कार्ड ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने जो क्रेडिट कार्ड ऐड किया है वह ऐड हो चुका है, लेकिन यहाँ पर देखिए अभी लिखा हुआ है पेंडिंग, तो आपके क्रेडिट कार्ड को यहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा, उसके बाद ही आप लोग क्रेडिट कार्ड बैलेंस को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर पाएंगे। तो आपको यहाँ पर कुछ देर तक वेट करना है, आपको यहाँ पर पंद्रह से बीस मिनट तक वेट करना है या फिर उससे ज़्यादा भी समय लग सकता है। चलिए हम यहाँ पर कुछ देर तक वेट कर लेते हैं, उसके बाद आपको हम क्रेडिट कार्ड बैलेंस को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करके दिखाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए कार्ड वेरीफाई हो चुका है। इसके बाद आप पे पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए पे में नाम ऐड करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर बैंक अकाउंट पर क्लिक कर लेंगे।
अब दोस्तों यहाँ पर देखिए बैंक अकाउंट डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है, आपको यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर फिलअप नहीं करना है। आप परिवार में किसी भी व्यक्ति का आप यहाँ पर अकाउंट डिटेल फिलअप कर लीजिए और उनके अकाउंट में क्रेडिट कार्ड बैलेंस को ट्रांसफर कर लीजिए और बाद में उनके अकाउंट से आप अपने अकाउंट में पैसा को ट्रांसफर कर लीजिएगा। तो जिसके भी अकाउंट में आप क्रेडिट कार्ड बैलेंस को ट्रांसफर करना चाहते हैं आप उसका अकाउंट नंबर आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है कंफर्म अकाउंट नंबर, तो यहाँ भी आपको अकाउंट नंबर फिलअप कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आईएफएससी कोड, तो जो भी बैंक का आपने यहाँ पर अकाउंट नंबर फिलअप किया है उस बैंक के ब्रांच का आईएफएससी कोड यहाँ पर फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर अकाउंट डिटेल फिलअप करने के बाद आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया पे डिटेल्स, तो जिसका भी आपने यहाँ पर अकाउंट नंबर फिलअप किया है यहाँ पर उसका नाम ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। इसके बाद नीचे में बॉक्स दिया हुआ है, इसे फिलअप करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद आप यहाँ पर ऐड न्यू पेई पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने जो पेई में नाम ऐड किया है वह ऐड हो चुका है। चलिए इसके बाद आप मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए अमाउंट फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप जितना भी क्रेडिट कार्ड बैलेंस को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना चाहते हैं आप यहाँ पर वह अमाउंट फिलअप कर लेंगे। आप यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये से अधिक अमाउंट फिलअप करिए। पाँच हज़ार रुपये से अधिक अमाउंट क्यों फिलअप करना है हम वीडियो के आगे आपको बताएंगे। चलिए हम यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए पैसा ट्रांसफर करने के लिए आ गया है और यहाँ पर पैसा ट्रांसफर करने का तीन ऑप्शन दिया हुआ है। सबसे पहला यहाँ पर है लाइटिंग पे। लाइटिंग पे के माध्यम से आप लोग 60 मिनट के अंदर पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए बताया गया कि आपका कार्ड अभी पूरी तरीका से वैलिडेट नहीं हुआ है। जब आपका यहाँ पर कार्ड वैलिडेट हो जाएगा उसके बाद आप लोग लाइटिंग पे के माध्यम से पैसा ट्रांसफर कर पाएंगे। इसके बाद नीचे में दूसरा ऑप्शन दिया गया क्विक पे, यह भी लॉक लगा हुआ है। क्विक पे के माध्यम से आप लोग सेम डे में क्रेडिट कार्ड बैलेंस को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर पाएंगे। हम क्विक पे पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है कि टीम के तरफ से कार्ड को वैलिडेट किया जाएगा, उसके बाद ही आप लोग बैलेंस को ट्रांसफर कर पाएंगे। चलिए ओके पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर तीसरा ऑप्शन है क्लासिक पे। इसके माध्यम से आप क्रेडिट कार्ड बैलेंस को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं। नेक्स्ट बिजनेस डे में आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफर किया जाएगा। इसके अलावा इसमें आपको 1.89% चार्ज लगता है, लेकिन आपको यहाँ पर घबराने की जरूरत नहीं है, यह चार्ज आपको नहीं लगेगा। चलिए इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर देखिए हम यदि पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफर करते हैं तो यहाँ पर चौरानवे रुपये पचास पैसे कन्वेंस फी लगेगा। इसके अलावा जीएसटी सत्रह रुपये लगेगा। यहाँ पर टोटल हमें पाँच हज़ार एक सौ ग्यारह रुपये पे करना होगा। तो आपको यहाँ पर घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं आपको रिवार्ड पॉइंट मिलता है, तो यहाँ पर रिवार्ड है एक सौ रुपये का, तो आप यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं अब पाँच हज़ार ग्यारह रुपये आपको पे करना है, मात्र यहाँ पर ग्यारह रुपये यहाँ पर एक्स्ट्रा लग रहा है। चलिए कोई बात नहीं है। इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिटेल शो कर रहा है, जो भी आपने बैंक अकाउंट फिलअप किया यहाँ पर शो कर रहा है। इसके बाद आप कंफर्म पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए सीवीवी कोड फिलअप करने के लिए आ गया है, तो क्रेडिट कार्ड के पीछे में तीन अक्षर का सीवीवी कोड रहता लिखा हुआ, आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर सीवीवी नंबर फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओ आया होगा, तो आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद कंफर्म पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर देखिए आ गया है सक्सेसफुल। यहाँ पर देखिए अभी लिखा है प्रोसेसिंग। तो यहाँ पर जो डेट आपको शो कर रहा है उस डेट में जो भी आपने अकाउंट ऐड किया है उस अकाउंट में यह पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है। यदि आप इसे शेयर करना चाहते हैं तो शेयर पर क्लिक करके आप यहाँ से शेयर कर सकते हैं। चलिए इसके बाद हम बैक हो जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो बैंक अकाउंट में हमने क्रेडिट कार्ड बैलेंस को ट्रांसफर किया है उस बैंक अकाउंट में यह पैसा आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं हमने पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफर किया था आईडीबीआई बैंक में, तो यहाँ पर देख सकते हैं शो कर रहा है। इसके बाद दोस्तों आप भारत नेक्स्ट ऐप को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए लिखा है जीरो, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर रिवार्ड्स पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपको रिवार्ड दिया जाता है। आप यहाँ पर इस रिवार्ड पर क्लिक करेंगे और इसको स्क्रैच करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं डेढ़ सौ भारत नेक्स्ट कैश लिखा हुआ है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया था कि आप पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा क्रेडिट कार्ड बैलेंस को ट्रांसफर करिए। पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा क्रेडिट कार्ड बैलेंस ट्रांसफर करने पर आपको रिवार्ड दिया जाता है। और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है डेढ़ सौ भारत नेक्स्ट कैश। तो अगली बार जब आप क्रेडिट कार्ड बैलेंस को बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे तो आप इस रिवार्ड पॉइंट को लगा देते हैं, तो क्रेडिट कार्ड बैलेंस ट्रांसफर करने पर आपको कोई भी चार्ज नहीं लगता है।
तो दोस्तों इस तरीका से आप लोग क्रेडिट कार्ड बैलेंस को अपने बैंक अकाउंट में फ्री में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। यदि आपके मन में कोई भी सवाल है या कोई भी एरर शो करता है तो कमेंट करना मत भूलिए, आपके कमेंट का जवाब हम जरूर देंगे। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Bye, take care.